डियर व्यूअर्स, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। डियर व्यूअर्स, एक बार फिर से हाजिर हूँ एक नई और बहुत अहम वीडियो के साथ और आज की जो वीडियो है तो वो है renal function tests list के बारे में। डियर व्यूअर्स, इसे kidney function test list भी कहा जाता है और शॉर्ट फॉर्म में इसे RFT यानी renal function test और KFT यानी kidney function test कहा जाता है। डियर व्यूअर्स, आज सिर्फ मैं उन टेस्ट के नाम लूँगा जो कि ब्लड में शामिल हैं और जो कि यूरिन में शामिल हैं, जो कि kidneys में किए जाते हैं। उसमें डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि डिटेल लेक्चर्स जो हैं वो बाद में मैं स्टार्ट करूंगा और स्टेप वाइज हर एक टेस्ट के लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो डियर व्यूअर्स, वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखिएगा ताकि आप लोग जान सकें कि ब्लड में kidneys के लिए कौन से टेस्ट होते हैं और यूरिन में किडनी फंक्शन के लिए कौन से टेस्ट होते हैं। तो डियर व्यूअर्स, मेरे साथ रहिएगा। चलें स्टार्ट करते हैं renal function tests list या फिर kidney function tests list. Dear viewer, सबसे पहले हम जानेंगे कि RFT यानी renal function test और KFT kidney function test क्या है। तो डियर व्यूअर्स, ये वो टेस्ट हैं जो कि ब्लड और यूरिन में किए जाते हैं और जिसके करने के बाद जब नतीजा आता है तो हमें ये पता चल जाता है कि हमारे गुर्दे जो हैं वो कितने सेहतमंद हैं। ब्लड और यूरिन में किडनी फंक्शन के लिए जितने भी टेस्ट किए जाते हैं तो उससे हमें ये पता चल जाता है कि हमारे गुर्दे ठीक से काम कर रहे हैं और हमारे जिस्म में जितना भी वेस्ट प्रोडक्ट बन रहा है तो वो यूरिन के थ्रू ठीक तरह से एक्सक्रीट हो रहा है या नहीं हो रहा। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे कि RFT और KFT इन टेस्ट का करने का मकसद क्या है और फ़ायदा क्या है, यानी तशख़ीसी लिहाज से ये क्यों अहम है। तो डियर व्यूअर्स, ये टेस्ट किए जाते हैं उन मरीज़ों में जो ये शिकायत करते हैं कि उनमें गुर्दों से मुतल्लिक जो बीमारियां हैं तो उनकी अलामात उनमें मौजूद हैं। तो ऐसे लोगों में शक की बुनियाद पर फिर kidney function test या renal function test किए जाते हैं। या फिर उन मरीज़ों में ये टेस्ट बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल होते हैं जिन लोगों को पहले से ही गुर्दे के अमराज होते हैं या उनका इलाज चल रहा होता है गुर्दों से मुतल्लिक, तो उन लोगों को मोनिटर करना कि अभी उनके किडनी जो फंक्शन है तो वो किस लेवल पर है, तो ये टेस्ट उनमें किए जाते हैं। ये टेस्ट उन मरीज़ों में भी किए जाते हैं जिन मरीज़ों को हाइपरटेंशन यानी बुलंद फिशार खून का मसला होता है, तो ऐसे लोगों को चेक करने के लिए भी कि इनके गुर्दे में कोई मसला तो पैदा नहीं हो गया, kidney function test या renal function test किए जाते हैं। इसके अलावा उन मरीज़ों के गुर्दों का पता लगाना इन टेस्ट की मदद से जिन लोगों को शुगर यानी डायबिटीज़ होता है। और आप लोग को पता है कि शुगर एक ऐसी बीमारी है कि अगर इसे कंट्रोल ना रखा जाए तो आहिस्ता आहिस्ता मरीज़ के गुर्दों पर भी असर पड़ जाता है। तो शुगर के मरीज़ों में ये टेस्ट बहुत ज़्यादा तशख़ीस के लिहाज से अहम है कि पता लगाया जाए कि इनके गुर्दों पर कोई असर तो नहीं हुआ। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे उन टेस्ट्स पर जो कि शामिल हैं renal function test में या फिर kidney function test में। और सबसे पहले हम शुरू करेंगे खून के टेस्ट से कि खून में कौन-कौन से टेस्ट किए जाते हैं किडनी फंक्शन को मालूम करने के लिए। तो डियर व्यूअर्स, ये टेस्ट हैं serum urea, B U N, blood urea nitrogen, इसके अलावा क्रिएटिनिन का लेवल सीरम में पता लगाना, G F R glomerular filtration rate test, serum uric acid, serum cystatin C. इसके अलावा कुछ इलेक्ट्रोलाइट्स हैं जो कि कहलाते हैं सोडियम, पोटेशियम और क्लोराइड। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे उन टेस्ट पर जो कि किए जाते हैं यूरिन में किडनी फंक्शन का पता लगाने के लिए। तो यूरिन में सबसे पहले करते हैं यूरिन एनालिसिस, और इसमें जो चीज़ें हम देखना चाहते हैं वो होती हैं प्रोटीन का पता लगाना, शुगर का पता लगाना, ब्लड तो कहीं नहीं आ रहा, पस सेल्स का पता लगाना, बैक्टीरिया है या नहीं है, और क्रिस्टल्स की मौजूदगी देखी जाती है। इसके अलावा जो टेस्ट किए जाते हैं यूरिन में तो वो है albumin test, 24 hours creatinine clearance test, 24 hours urinary protein, inulin clearance test, sodium, potassium, chloride, और ये भी ज़्यादातर 24 आवर यूरिन में चेक किया जाता है, मैग्नीशियम, फॉस्फेट, सिस्टाटिन सी और 24 hours urinary calcium. Dear viewers, अभी बात करेंगे कि खून में जो टेस्ट किए जाते हैं किडनी फंक्शन को मालूम करने के लिए तो उनका खून का सैंपल कैसे लिया जाता है। तीन से पाँच एम एल ब्लड लिया जाता है रेड टॉप ट्यूब में, येलो टॉप ट्यूब में या फिर जेल टॉप ट्यूब में। सेंट्रीफ्यूज किया जाता है, सीरम को निकाला जाता है और फिर सीरम से एडवांस मशीनरी पर टेस्ट को रन किया जाता है। डियर व्यूअर्स, अभी बात करेंगे कि जो 24 घंटे का सैंपल यूरिन का लिया जाता है तो वो कैसे लिया जाता है और कैसे रखा जाता है। तो इसके लिए एक स्पेशल कंटेनर होता है जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस तरह का कंटेनर या इस तरह के और कंटेनर्स अवेलेबल हैं जिसमें 24 घंटे का यूरिन जमा किया जाता है। इस कंटेनर को आप एक मार्कर से लेबल कर देते हो और उस पर टाइम भी नोट कर देते हो और तारीख भी नोट कर देते हो ताकि आपको 24 घंटों का पता अच्छे से चल सके।
जैसे ही आप अपना पहला सैंपल इस कंटेनर के अंदर डालोगे और अपने ब्लैडर को खाली करोगे तो आपका टाइम शुरू हो जाएगा। 24 घंटों के अंदर आपने इस कंटेनर को ठंडी जगह पर रखना है। और ठंडी जगह कौन सी है? जी हाँ, रेफ्रिजरेटर है। और रेफ्रिजरेटर में आपने इसको रखना है 4 से 7 सेंटीग्रेड पर। और जब भी यूरिन आपको आए तो आपने कंटेनर को फ्रिज से निकालना है, यूरिन उसमें पास करना है, लिड को बंद करना है और दोबारा से फ्रिज में रख देना है। रूम टेम्परेचर पर आप कंटेनर को नहीं रखोगे वरना फिर टेस्ट की वैल्यूज़ में फ़र्क आएगा। Thank you so much dear viewers for watching MLT Hub with kamran। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।